आज हम ये टॉप बनाने वाले तो जिल देखते हैं से कैसे बनाते हैं तो फ्रेंट एक तॉप बनाने के लिए पहले आपको फेविकॉल की एक बोटिल जाये इसको हमने हाफ में काट लिया है अब हम एक नट लेंगे और इसके अंदर आजसे अज़्ड करके अब इसके अंदर फेविकॉल डालेंगे और इसके अंदर पेपर लगाएंगे और इस धकन को वापस हम इस बॉटिल में लगाएंगे अब आपको तुड़ा और भी पेपर इसमें लगानी है हमारे फेविकॉल के बॉटिल को पूरा पेपर से बर लेनी है और अब हम एक न्यूस पेपर लेंगे आपका न्यूस पेपर बड़ा होनी चाहिए अब हम इस न्यूस पेपर को फोल्ड कर लेंगे एक बड़ी सी पेपर की स्ट्रिप बनाने के लिए तो दोस्तों अब हमारा पेपर का स्ट्रिप जो है वो तयार है अब हम इसका शार्प एंड्स काट लेंगे और इसे कर्व कर लेंगे हमारे स्ट्रिप को ऐसे कर्व कर लेंगे और इसको हमारी फेविकॉल के बड़िल के उपर लापेट लेंगे तो दोस्तों अब हमारा टॉप जोएल वो लगबग तयार हो चुका है हमने इसे पूरा पेपर के स्ट्रिप से लापेट ली आया है अब हम इस ट्रिप को प्लास्टर से चिपकाएंगे अब हम इसके अंदर पेपर बॉल्च को भी डाल कर इसे बड़ि कर लेंगे तो दोस्तों जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो हमारा टॉप जो है वो बन गया है अब हम इसके ऊपर प्लास्टर लगा रहा है ताकि इसे कुछ स्ट्रेंथ मिले तो दोस्तों अब हमारा टॉप को स्ट्रेंथ देने के लिए हम एक पेस्ट बनाने वाले है उस पेस्ट के लिए आपको पानी और फेविकॉल जाहिए आप पानी और फेविकल को मिक्स कर लीजिए अच्छी से आपको एक बात याद रखने हैं कि आप पानी और फेविकल की मात्रा सेम होनी चाहिए तो दोस्ता अब हम टिशू पेपर लेंगे एक टिशू पेपर को हमारी जो पेस्ट है उसके अंदर डालके हमारी टॉप के उपर चिपका लेंगे तो दोस्ता अब हम इसके ऊपर दागा बांग रहे हैं ताकि अच्छे से स्ट्रंथ मिले तो दोस्तों हमने दागा हमारे टॉप पे बांग दिया है अब हम एक और दागा बांगने वाले हैं ताकि हमारे टॉप का कुछ लूप का अच्छा लगे तो दोस्तों अब हम एक टेप ले तीन कलर के टेप ले आएं अब हम इस टेप को हमारे टॉप के ऊपर लपेटेंगे ताकि हमारे टॉप अच्छा लगे हमारा जो टॉप हो तैयार है हमने इस पर टेप लापेट लिया है अब हम इस रूप के साथा से इसे लांज करेंगे करेंगे करें ली टो लाही है कना श्रब कना श्रब कना इस आच्छाहना नाफ़का multipक कुर्शा नाच дв align